अनेश चतूर्ती शुरू हो गया है ऐसे मैं सबसे पहला ख्याल आता है मोदक का आज मैं बनाऊंगी फ्राइ मोदक बहुत ही क्रिस्पी बन कर तयार होंगे बहुत ही अच्छे बनेंगे चतूर्य कॉत फिरा तरहा घमी बन एनेश पहला है और सर्य को अच्छे बनाऊंगी फ्राइ मोदक बनाऊंगे तो मैं मैर्डे से बनाने वाली थी लेकिन टाइम की वजह से मैं बना नहीं पाएं थी तो फाइनली आज मैं सोची कि बना ही लेती हूँ तो मैं यहाँ पे आज फ्राई मोदक बनाऊंगी तो मैं मैदे से बनाने वाली हूँ मैंने यहाँ पे दो कटोरी मैदा लिया है अब हम इसमें मोयन के लिए घी डाल देंगे जिससे की मोदक एकदम खस्ते यानि की एकदम क्रिस्पी बने तो मैं यहाँ पे चार छोटा चमच डाल रही हूँ आप यहाँ पे तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन घी से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा साथी गनेजी के लिए बना रहा है तो तेल का इस्तेमाल तो करेंगे नहीं घी का ही इस्तेमाल करेंगे इससे खस्ते भी ज़्यादा अच्छे बनेंगे और इसे हम अच्छे से मीक्स कर लेंगे इसमें मोयन कुछ इस तरह का होना चाहिए यह बिल्कुल परफेक्ट है तब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका हम सौफ्ट सा डो तयार कर लेंगे यहाँ पर हमें आटा एकदम सौफ्ट ही लगाना है यह नहीं कि हमें क्रिस्पी यानि कि खस्ते बनाने हैं तो आटे एकदम सत लगा है उसकी कोई भी जरूरत नहीं है अब आटा यहाँ पर सौफ्ट ही लगाईएगा आप इसे सूजी से भी बना सकते हैं या आटे से भी लेकिन मैदे से थोड़ा ज्यादा अच्छे लगते हैं और इसे हम ढखके 10 मिनट के लिए रेश्ट पर रख द है तो जैसे केटेड नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यानि कि नारियल के बुरादे का भी बट मुझे परस्नली इस तरह से नारियल ज्यादा अच्छे लगते हैं मोदक में तो मैं इसे पहले ग्रेट कर लूँगी तो मैं इसे थोड़ा मोटा ही ग्रेट करूँगी बस मैं यहाँ पर नारियल और काजू का ही इस्तेमाल कर रही हूँ गैस पर लेंगे कडाही और इसमें हम ले लेंगे दो छोटा चमच घी और इसमें हम काजू को डाल के फ्राइ कर लेंगे और साथी इसी में हम डाल देंगे नारियल को भी यानि कि गरी को भी इसे हम एक मिनट के लिए भूनेंगे जादा नहीं भूनेंगे क्योंकि नारियल बहुत जल्दी भून जाता है तो मिडियम से लो फ्लेम पे ही भूनेंगे हाई फ्लेम पे नहीं और काजू भी बहुत जल्दी भून जाता है जब ये भून जाए तब हम इसमें डाल देंगे मावा आज मैं मावे का बनाने वाली हूँ मोदग तो मैंने मावा को पहले ही भून के फ्रीज में रख दिया था आपको मैंने बताये कि मैं बहुत दिन से सपर रही थी बनाने के लिए टाइम की वज़े से मैं नहीं बना पा रही थी तो मावा खराब ना हो यानि कि खोवा खराब ना हो इसलिए मैंने भून के रख दिया था भून के रखने से फ्रीज में खोवा बहुत दिन तक सेफ रहता है मतलब कि खराब नहीं होता है तो थोड़े ये फ्रीज में रखने की वज़े से कड़े हो गया थे तो जब हम इने भूनेंगे तो बिल्कुल सही हो जाएंगे मैंने इसे हाथों से थोड़ा सा क्रमबल कर दिया है यानि कि मैस कर दिया है और इसे हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे ज्यादा नहीं भून ना है यहाँ पे हमारे खोवे भूने हुए है अगर आप यहाँ पे फ्रेस खोवे का इस्तेमाल कर रहा है तो पहले आप खोवे को भून लीजिएगा फिर उसमें ड्राइफ रूट्स एड़ के जिएगा इसे हमने एक प्लेट में निकाल लिया है ठंडा होनी के लिए मैंने इसे आधे घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ दिया था जिससे कि यह ठंडा हो जाए मैं अब इसमें चीनी एड़ करूँगी तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी लिया था खोवा लगवा 500 ग्राम के करीब लिया था तो उसका आधा हम चीनी लेंगे मैंने आधी कटोरी लिया आप ऐसे तो चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं जितने आपको मीठा पसंद हो आप यहाँ पे गूर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं मैंने चीनी में ही 2-4 इलाइची को पीछ लिया था फ्लेवर के लिए जितने दिर में खोवा ठंडा हो रहा था उतने दिर में मैंने ये काम कर लिया था इसे तो मोदक बहुत तरीके से बनते हैं और बहुत तरीके की फिलिंग भी होती है सूजी की भी फिलिंग बनती है केवल नारियल की भी फिलिंग बनती है बुरादे की भी फिलिंग बनती है आपको जैसा पसंदों बना सकते हैं यहाँ पर आटा भी अच्छे से सेट हो गया था तो एक बार हमने इसे मसल लिया है और इसके हम लोई ले लेंगे बनेंगे और जो बीच में कड़े हो जाते हैं तो उससे कड़े बिलकुल नहीं बनेंगे और इसे हम इस तरह से बीच-बीच में उठाते हुए प्लेट देते जाएंगे मतलब कि इस तरह से उठाते हुए सटाते जाना है बहुत ही आसानी से बन जाता है आप चाहें तो थोड में हम फिलिंग को भर देंगे मैंने यहां पर एक छोटा चमच भरा है आप जितना चाहें उतना ले सकते हैं और इसे इस तरह से हलके हाथों से दबाते हुए पैक कर देंगे अच्छे से इसे सटा देना है जिससे कि जब हम इसे फ्राइ करें तो फिलिंग बाहर ना है यह देखिए कितना अच्छा मोदग बना है ऐसे हम यहां पर और भी बना लेंगे मैं आपको एजी तरीका भी बता दे रहे हूं बहुत ही असानी से बन जाता है यह एक के उपर इस तरह से प्लेट को रखते जाए एक के उपर एक प्लेट को इस तरह से रखते जाना है और इसे टर्न करते जाना है और बीच में जो होल है इसमें हम थोड़ा पानी लगा ले बीना पानी के भी यह खुलेंगे नहीं क्योंकि हमने यहां पे डो बहुत टाइट नहीं लगाया है लेकिन सेफटी के लिए आप चाहें तो पानी लगा सकते हैं इसी तरह से यहां पे हमने कुछ मोदक बना लिये हैं तो इधर हम इसे फ्राइ कर लेंगे एक बार में बहुत इसमें हलका कलर आ जाए तो मीडियम कर सकते हैं इसको इसे फ्राइ करने में मुझे कम से कम आठ से नौ मिनट लगे थे और बहुत ही अच्छे बनकर तयार हुए थे बहुत ही खस्ते बने थे तो यहां पे मोदक फ्राइ हो गया है तो इसे हम निकाल लेंगे और भी मैं यहा सारे मोदक देख सकते हैं तो यहां पर हमने सारे मोदक फ्राइ कर लिये हैं और यह देखिए कितने खस्ते बनकर तयार हुए हैं फिलिंग कितनी अच्छी है एक दम भूर भूरी सी तो वीडियो कैसी लगी कमेंट कीजिएगा साथ ही वीडियो को लाइक शेयर और अगर तब तके लिये बाँ बाइ